अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं शाहरुख और आज मैं आप लोगों को पूरे दो सालों के बाद रिव्यू लेकर के आया हूं Xiaomi Redmi 1S का। दोस्तों ये फ़ोन के साथ मेरा दो साल से रिश्ता बना हुआ है और बता दूं कि इसके साथ एक्सपीरियंस काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहा है। दोस्तों यह फ़ोन अपने आप में ही एक ज़बरदस्त फ़ोन है जो कि जिसका रिव्यू आज मैं कर रहा हूं, क्योंकि दोस्तों आप लोगों ने मुझसे पूछा था कि बताइए Redmi 1S कैसा चल रहा है और कुछ लोगों ने पूछा तो मैंने सोचा कि क्यों ना एक दो सालों के बाद रिव्यू बना दूं Redmi 1S review after two years of use. दोस्तों सबसे पहले मैं बता दूं इसके स्पेसिफिकेशन के बारे में कि अगर आप इसका स्पेसिफिकेशन भूल गए हैं तो इसमें है क्वालकॉम स्नैपड्रैगन का 400 प्रोसेसर जो कि क्लॉक्ड है 1.6 गीगाहर्ट्ज पे, जो कि क्वाड कोर है। दोस्तों इसमें एक जीबी की रैम मिलती है, आठ जीबी की इंटरनल स्टोरेज मिलती है। इसकी जो कैमरा है दोस्तों बैक है आठ मेगापिक्सल का कैमरा विथ फ्लैश और दोस्तों इसकी जो फ्रंट कैमरा है वह है 1.6 मेगापिक्सल का कैमरा। दोस्तों इसकी जो स्क्रीन है वो है 4.7 इंच की स्क्रीन जो कि एचडी स्क्रीन है दोस्तों, और इसकी जो व्यूइंग एंगल्स देखेंगे वो काफ़ी अच्छी लगती है किसी भी एंगल से, चाहे आप किसी भी एंगल से देख ले दोस्तों आप बिल्कुल ही साफ साफ व्यूइंग एंगल्स देख पाएंगे। ऐसा नहीं है दोस्तों कि दो साल पहले के अगर फोन उठा के व्यूइंग एंगल्स देखते हैं तो वो जो है काफ़ी ज़्यादा बेकार लगते हैं, लेकिन इसकी आज भी अच्छी लग रही है, आज भी क्लियर लग रही है, चाहे आप किसी भी एंगल से देख लें। उसके बाद दोस्तों अगर हम इसके सॉफ्टवेयर की बात करें तो इसमें मिलता है हमें एंड्रॉयड का किटकैट वर्जन जो कि MIUI के ग्लोबल स्टेबल रोम या फिर बीटा रोम को सपोर्ट करती है। दोस्तों MIUI का रोम काफ़ी ज़बरदस्त है जिसका मैं वीडियोस बनाता हूं। तो अगर आप ये देख पा रहे हैं तो यह है एंड्रॉयड वर्जन किटकैट, लेकिन इस पर नया वर्जन है MIUI global 8.2। अब दोस्तों मैं बता दूं कि 8.2 तो अभी तक Redmi Note 3 को भी नहीं मिली है, Redmi Note 4 को भी नहीं मिली है, लेकिन Redmi 1 इसमें ऑलरेडी अवेलेबल है। तो ये फ़ोन कितना औसम है ये तो आप देख ही सकते हैं। दोस्तों आठ जीबी में हमें करीब मिलती है पाँच जीबी की स्पेस जो कि काफ़ी अच्छी है। और दोस्तों ये किटकैट पे है तो ऐसा ना सोचे कि इसकी अपडेट मिलेगी नहीं, ऐसा ना सोचे, लेकिन दोस्तों फिर भी ये किटकैट पे ही काफ़ी अच्छे से काम करती है। एक जीबी रैम में दोस्तों हमें मिलती है लगभग चार सौ एम बी, साढ़े चार सौ एम बी का फ्री स्पेस जो कि अच्छे से काम करती है। दोस्तों अब हम लोग अगर इसके बॉडी की बात करें तो डिज़ाइन जो है दोस्तों एक अपने आप में ये एक ही लेजेंड है दोस्तों। दो सालों पहले ऐसी डिज़ाइन देना जो कि काफ़ी अच्छी है। दोस्तों इसका जो ये आप देख रहे हैं ये जो थिकनेस है वो है लगभग 10 एम एम, nine point nine M M दोस्तों, लेकिन ये फील नहीं होती है nine point nine M M, दस एम एम, क्योंकि दोस्तों इसके जो कर्व्ड हैं आप देखें कि ये भी साइड से कर्व्ड है, जैसा कि आज भी फोन्स में इस्तेमाल किए जा रहे हैं। दोस्तों फ्रंट में मिलता है हमें एक स्क्रीन, नीचे मिलती है कैपेसिटी बटन्स, टॉप में मिलता है कैमरा और एक मिलता है ईयरपीस। उसके बाद दोस्तों लेफ्ट साइड बिल्कुल ही खाली है, कुछ भी नहीं मिलती है। बैक साइड दोस्तों हमें मिलता है एक पावर बटन, एक वॉल्यूम डाउन बटन और एक वॉल्यूम अप बटन। थोड़ी सी इसकी कलर उड़ गई है दोस्तों दो सालों में, लेकिन आज भी ये वॉल्यूम बटन या पावर बटन दोस्तों काफी ज्यादा अच्छी काम करती है। बैक में मिलता है हमें कैमरा, एक नॉइज कैंसलेशन माइक और यह है दोस्तों आप तो जानते ही हैं फ्लैश। उसके बाद नीचे मिलता है mi का एक बड़ा सा लोगो और बॉटम में मिलता है एक यूएसबी चार्जिंग पोर्ट और यह है दोस्तों माइक।
टॉप में मिलता है दोस्तों एक three point five M M audio jack. और दोस्तों इसमें कोई फिंगरप्रिंट सेल्फी या फिर आयर ब्लास्टर नहीं है, क्योंकि दोस्तों ये दो साल पहले लॉन्च हुई थी, तो उस वक्त दोस्तों ये सब चीज़ें देना मुश्किल था, काफ़ी ज़्यादा आसान नहीं था। उसके बाद दोस्तों और अगर मैं इसके बात करूँ इसकी बैटरी की, तो इसमें हमें एक बड़ी सी बैटरी मिलती है दोस्तों दो हज़ार एम एच की। हालांकि इन दिनों दो हज़ार एम एच की बैटरी काफ़ी ज़्यादा छोटी मानी जाती है, लेकिन दोस्तों अगर आप इसका बैटरी देखेंगे तो दो हज़ार एम एच की बैटरी मिलती है, जो कि दोस्तों आज भी परफेक्ट है। ऐसा नहीं है कि फुली है या फिर कुछ भी नहीं, आज भी ये बैटरी काफ़ी परफेक्ट है दोस्तों। इसमें मेमोरी कार्ड लगाने का सिस्टम भी है, जो कि हम लोग लगभग चौंसठ जी बी तक की मेमोरी कार्ड लगा सकते हैं। और दोस्तों इस ये ड्यूल सिम सपोर्टेड है, जिसमें एक सिम में आपका थ्री जी काम करेगी और दूसरे सिम में आपका टू जी काम करेगी। तो दोस्तों फोर जी नहीं है, क्योंकि दो साल पहले फोर जी फोन आना इतना आसान नहीं था, लेकिन दोस्तों जो भी है छः हज़ार रुपये में यह फ़ोन दोस्तों ज़बरदस्त फ़ोन है। अब दोस्तों अगर इसके सॉफ्टवेयर की बात करें तो ये काफ़ी फास्ट एंड फ्लूइड है दोस्तों, आप देख सकते हैं कोई भी मुश्किल नहीं है, आज भी बिल्कुल ही आराम से काम करती है, बहुत ही अच्छे से काम करती है और दोस्तों कोई भी परेशानी नहीं होती किसी भी ऐप लॉन्च में या फिर किसी भी चीज़ों में। दोस्तों इसकी जो म्यूजिक की बात करें, स्पीकर की बात करें दोस्तों, तो मुझे ऐसी लगती है कि इसकी स्पीकर बहुत ही अच्छी है। दोस्तों इसकी जो स्पीकर क्वालिटी है दोस्तों, इसकी जो साउंड क्वालिटी है वो आज भी बेहतरीन है दोस्तों, ना कुछ फटी है ना कुछ भी। दो सालों के बाद भी इसकी जो साउंड क्वालिटी है वो बेहद ही ज़बरदस्त है। दोस्तों मैं मानता हूं कि इसकी जो स्पीकर क्वालिटी है वो Redmi Note 3 से भी अच्छी है, हालांकि Redmi Note 4 से हल्की बराबर मान सकते हैं। लेकिन दोस्तों वो लोग नए फीचर्स पे है, नए प्रोसेसर्स पे, तो उनकी साउंड क्वालिटी ज़्यादा अच्छी होनी है। लेकिन एक तरह से एवरेज देखा जाए तो इसकी जो है Redmi Note 3 Redmi Note 4 की बराबरी कर जाएगी। अब दोस्तों अगर हम लोग इसके कैमरा की बात करें तो यहाँ पे हमें मिलता है कैमरा। और दोस्तों मैं एक बात बता दूं Redmi 1S के कैमरा के बारे में दोस्तों, जो कि आपको शायद नहीं पता होगी। दोस्तों अभी तक दो साल हो चुके हैं, लेकिन दो सालों के बाद भी दोस्तों आज जो हमारे कैमरा के टेक्नोलॉजी आ रहे हैं वो आ रहे हैं 1.12 अल्ट्रा पिक्सल पे। अभी अल्ट्रा पिक्सल जो होता है दोस्तों वो होता है हमारे सेंसर का साइज, जो कि हमारे क्वालिटी को और भी इन्हांस करती है। दोस्तों जो हमारे Redmi Note 4 का या Redmi Note 3 का अल्ट्रा पिक्सल है, उसकी जो सेंसर साइज है वो है 1.12 या फिर 1.2, जो कि काफी कम है दोस्तों, काफी छोटी सेंसर है, जिससे हमारी कैमरा की क्वालिटी काफी कम आती है। लेकिन दोस्तों मैं बता दूं कि जो Redmi 1S का सेंसर है दोस्तों वो है 1.4 अल्ट्रा माइक्रोन पिक्सल का। अब दोस्तों आप कहेंगे 1.4 इतनी बड़ी दो साल पहले, जी हाँ दोस्तों दो साल पहले भी इसकी जो कैमरा क्वालिटी थी वो जबरदस्त थी 1.4 अल्ट्रा माइक्रोन पिक्सल का। इसलिए दोस्तों आप देखेंगे कि लो लाइट में भी इसकी जो नॉइजेज है वो काफी कम आती है दोस्तों, अगर आप इसका कंपैरिजन करें Redmi Note 4 से या Redmi Note 3 से। दोस्तों आप जीलस ना हो, आप ज़्यादा जल, जले नहीं, लेकिन दोस्तों इसकी जो क्वालिटी है वो सच में लो लाइट में ज़्यादा अच्छी आती है। चाहे आप लो लाइट में देखें या अच्छी लाइट्स में देखें दोस्तों, इसकी जो क्वालिटी है वो बहुत ही ज़बरदस्त आती है।
दोस्तों आप देख सकते हैं मैंने इसी से Redmi Note 4 का यहाँ फोटो खींचा है और आप देखेंगे दोस्तों कि एक एक क्वालिटी जो है दोस्तों, एक एक क्वालिटी इसमें बहुत ही ज़बरदस्त है। कलर्स काफ़ी ज़्यादा एक्यूरेट देती है, जो कि दोस्तों आजकल के कैमरा काफ़ी ज़्यादा ये सब नहीं कर पाते हैं। तो दोस्तों मुझे पर्सनली Redmi 1S का कैमरा बहुत ही ज़्यादा पसंद है। और दोस्तों मैं आपको एक बात बता दूं कि मैं ज़्यादातर जो वीडियोस बनाता हूं Redmi Note 4 के जितने भी वीडियोस बनाया हूं वो सब दोस्तों Redmi 1S के कैमरा से ही किए गए हैं। वीडियो रिकॉर्डिंग दोस्तों फुल HD में होती है, इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। आप देख सकते हैं वीडियो क्वालिटी भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है और वीडियो प्लेबैक में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। 1080p full HD के वीडियोस काफ़ी आसानी से चला देती है और कैमरा क्वालिटी तो ना पूछे, मुझे ज़बरदस्त इसकी लगती है। अब दोस्तों आपको दिखा दूं मैं यहाँ पे कैमरा खोल के और आपको फ्रंट कैमरा भी शो कर दूं। फ्रंट कैमरा है दोस्तों सिर्फ 1.16 मेगापिक्सल, लेकिन दोस्तों काफ़ी फास्ट है, काफ़ी एक्यूरेट है और काफ़ी ज़बरदस्त है दोस्तों। शटर स्पीड आज भी बहुत ही अच्छी है, कोई भी कमी नहीं है इसमें। और दोस्तों मुझे पर्सनली इसका कैमरा बहुत ही अच्छा लगता है। उसके बाद दोस्तों और चीज़ों की बात करें तो कॉल क्वालिटी इसकी अभी भी बहुत ही अच्छी है, कोई भी स्पीकर में प्रॉब्लम नहीं आई है। हालांकि दोस्तों इसकी कुछ ड्रॉबैक्स भी हैं जो कि हमें झेलनी पड़ती है। और दोस्तों सबसे बड़ी ड्रॉबैक्स है दो ड्रॉबैक्स। सबसे पहला ड्रॉबैक है दोस्तों इसकी बैटरी लाइफ, जो कि 2000 एम एच है, जिससे ज़्यादा बैटरी चल नहीं पाती है। लेकिन दोस्तों दो साल पहले 2000 एम एच की बैटरी देना ये भी काफ़ी मुश्किल होती थी, क्योंकि उस वक्त 1500 एम एच की बैटरी आती थी। लेकिन इसकी 2000 एम एच की बैटरी दोस्तों एक डिसेंट है दोस्तों, अच्छी चलती है, हालांकि बहुत ही ज़बरदस्त नहीं लेकिन अच्छी चलती है, आप इसका इस्तेमाल अच्छे से कर सकते हैं। उसके बाद जो दूसरी ड्रॉबैक है दोस्तों वो है हीटिंग प्रॉब्लम। चार्जिंग के वक्त काफ़ी ज़्यादा हीटिंग हो जाती है या फिर हाई परफॉर्मेंस गेमिंग के वक्त काफ़ी ज़्यादा हीटिंग हो जाती है। तो दोस्तों इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, आप इसमें गेम भी खेल सकते हैं, लेकिन दोस्तों ज़्यादा देर तक ना खेलें क्योंकि बहुत ही ज़्यादा गर्म हो जाती है, 45, 46, 47 डिग्रीज तक चली जाती है। हालांकि दोस्तों जब ये फ़ोन शुरुआत में लॉन्च हुई थी तब इसमें काफ़ी ज़्यादा हीट होती थी, जिसे फिर Xiaomi ने बाद में कंट्रोल किया, इसकी थर्मल प्रोसेसिंग को कंट्रोल किया और फिर बाद में यह काफ़ी ज़्यादा कंट्रोल हो गई इसकी हीटिंग प्रॉब्लम्स और काफ़ी ज़्यादा अच्छी हो गई। अब दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं एक गेम चला रहा हूँ और यहाँ पे आप देख सकते हैं गेम ये शायद किसी प्रॉब्लम से बंद हो गई। लेकिन दोस्तों मैं बता दूं कि इसमें आसफाल्ट 8 भी बहुत ही अच्छे से चलता है और हालांकि आसफाल्ट नाइट्रो और ये जो ब्रेक नेक है ये हल्की हल्की अटकती है, लेकिन दोस्तों आसफाल्ट 8 भी बहुत ही अच्छे से चलता है दो साल होने के बाद भी। तो दोस्तों ये फ़ोन गेम के लिए भी काफ़ी अच्छी थी और अभी भी काफ़ी अच्छी है। और इसका एक जी बी रैम दोस्तों मल्टीटास्किंग को लगभग दो से तीन ऐप को आसानी से संभाल लेता है मल्टीटास्किंग में, इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती है दोस्तों। जैसा कि आप जानते हैं इसका MIUI हमेशा अपडेटेड है दोस्तों, तो MIUI की इसमें सारे फीचर्स आते रहते हैं। और दोस्तों अगर आप बीटा रोम करेंगे तो इसमें और भी फीचर्स आपको मिलते रहेंगे, जैसे कि ऐप लॉक्स है दोस्तों, इसमें ऐप लॉक्स मिलते हैं दोस्तों, इसमें परमिशंस है जो कि आप परमिशंस दे सकते हैं। इसमें दोस्तों आप अपना mi अकाउंट ऐड कर सकते हैं, बैटरी वगैरह, home screen settings, notification and status bar setting. और ये MIUI 8 का नए रोम पे है दोस्तों, तो ये काफ़ी ज़बरदस्त है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है दोस्तों।
इसमें दोस्तों सारे थीम सपोर्टेड है, जो भी आप थीम्स इस्तेमाल करते हैं वो सारे इसमें MIUI 8 के थीम सपोर्टेड है। आप कोई भी थीम आसानी से चेंज कर सकते हैं। वॉलपेपर, कैराउसल्स, रिंगटोन, फॉन्ट्स सब कुछ सपोर्टेड है दोस्तों इस फोन में, जो कि काफ़ी अच्छी है। अब दोस्तों मैं एक आपको एक और बात बता दूं कि अगर आप कस्टमाइज थीम में जाएंगे तो आपको मिलती है बूट एनिमेशन का ऑप्शन, जो कि लॉलीपॉप या मार्शमेलो या फिर नोगट MIUI में नहीं मिलती है, सिर्फ और सिर्फ किटकैट में मिलती है। तो ये एक तरह से अपने आप में ही ज़बरदस्त है, अपने आप में ही एक लेजेंड है दोस्तों। दोस्तों ऐप लॉन्चिंग स्पीड्स भी काफ़ी अच्छी है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। मतलब कि दोस्तों ऑल इन ऑल दो सालों के बाद भी इस फ़ोन को बिल्कुल ही चलाने लायक है। ऐसा नहीं है सैमसंग फ़ोन्स की तरफ नहीं है कि आसानी से ये स्लो हो जाए, ऐसा फ़ोन ये नहीं है दोस्तों। ये दो सालों के बाद भी बहुत ही अच्छे से काम कर रही है और इसमें आपको हर चीज़ें मिलती हैं जो आपको एक नॉर्मल लोगों को चाहिए, चाहे वो कोई भी चीज़ हो, चाहे उसे वायरलेस डिस्प्ले से कनेक्ट करना हो, चाहे इसके डिस्प्ले के कलर चेंज करने हो, कलर एंड सेचुरेशन चेंज करने हो, दोस्तों इसमें आपको हर चीज़ें मिल जाती है। तो दोस्तों मैं हूं शाहरुख और मुझे आप लोग को देना था Redmi 1s का रिव्यू दो सालों के बाद। तो मैं बता दूं कि दो सालों के बाद भी यह जो फ़ोन है वो काफ़ी ज़बरदस्त है और यह काफ़ी अच्छे से काम कर रही है और इसमें कोई भी प्रॉब्लम आज भी मुझे देखने को नहीं मिला है, सिवाय बैटरी लाइफ के और हीटिंग प्रॉब्लम के। लेकिन दोस्तों आप उसे भी सह सकते हैं अगर आप इसे आराम से इस्तेमाल करें, यह सोचकर कि यह दो साल पुरानी फ़ोन है। तो दोस्तों मैं हूं शाहरुख और आज का हमारा ये वीडियो देखने के लिए शुक्रिया। अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारे वीडियोस पर लाइक एंड कमेंट करें। Thank you.